स्वागत है आप सभी का आपके अपने फेवरेट एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पे, जिसका नाम है magnet brains hindi medium, जहां पर आपको मिलती है क्वालिटी कंटेंट एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। मतलब ये कि यहां पर आपको कोई फी नहीं पे करनी होती है और ना ही किसी प्रकार का कोई कूपन कोड लगाना होता है। और इन्हीं बातों के साथ स्टार्ट करेंगे आज की क्लास, क्योंकि आज एक बड़ी शानदार चीज आप लोगों के साथ मैं शेयर करने जा रहा हूं कि ऐसे वो कौन सी चीजें होती हैं जिसको यदि आप गर्मियों की छुट्टी में बढ़िया तरीके से प्रिपेयर करेंगे तो आने वाली जो एग्जाम्स है, जो कि बेसिकली होगी 2024 में, वहां पर आपका रिजल्ट बहुत शानदार तरीके से आ सकता है। अब बहुत सारे बच्चे ये सोच रहे होंगे कि सर देखो आपने क्या लिखा है, गर्मियों की छुट्टी में पढ़कर कैसे हम बोर्ड परीक्षा 2024 में 95% या उससे ज्यादा ला सकते हैं। तो भैया नॉन बोर्ड वालों आपको भी ये चीज देखनी है, क्योंकि ये जो प्लानिंग होती है, ये जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं, ये आप पर भी एप्लीकेबल है। दूसरी बात, बहुत सारे बच्चे सोच रहे हैं वाह सर ये हुई ना कोई बात, मतलब अभी गर्मी की जब तक छुट्टी चलेगी उसमें हम कुछ आप जो बताओगे वैसे पढ़ लेंगे, उसके बाद साल भर जो है एकदम निश्चिंत हो जाएंगे, रिलैक्स मारेंगे, चिल मारेंगे, फिर एग्जाम देने चले जाएंगे और हमारे उतने परसेंटेज आ जाएंगे। ऐसा होता तो बड़ा अच्छा होता ना, पर ऐसा नहीं होता भाई, मेहनत तो करनी पड़ती है। तो बहुत ध्यान से देखिएगा बेटा, जब गर्मियों की छुट्टियां चल रही होती हैं तो उस टाइम पर होते हैं हम थोड़े से रिलैक्स्ड कंपेरेटिवली, क्योंकि साल भर जब आपके स्कूल चल रहे होते हैं तो भैया आपका रूटीन कैसा होता है, ध्यान से देखो। ऐसा नहीं है कि आपका कोई रूटीन है आप बड़े सुकून में रहते हो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। क्यों नहीं है, बहुत ध्यान से देखिएगा भाई। सुबह 6 7 8 बजे से आपका स्कूल होता है, उसके बाद फिर आपकी ऑफलाइन कोचिंग क्लासेस होती है, राइट। उसके बाद फिर हो सकता है कि आप ऑनलाइन कोचिंग क्लासेस भी करते हो, बिल्कुल करते हैं भाई magnet brains hindi medium से, बात समझ में आ रही है। और उसके बाद फिर सब जगह के अलग-अलग आपके होमवर्क होते हैं, फिर आपको रिवीजन होना करना होता है, फिर आपको सेल्फ स्टडी करनी होती है। तो उस रूटीन में बेसिकली क्या होता है कि आपका पूरा का पूरा जो समय है वही चला जाता है और कुछ प्रोडक्टिव आप कर ही नहीं पाते हो। बोलो यस सर, बोलो बोलो यस सर, बिल्कुल सही बात है। पर मैं कह रहा हूं भैया कि अभी आप रिलैक्स्ड हो ना, करो मौज मस्ती करो, गाने सुनो भाई, फ्रिज में बोतल में पानी भर के रखो, कूलर में पानी भर के रखो, यही करवाते हैं अभी घर वाले बच्चों से, बिल्कुल करवाते हैं। मतलब गर्मियों के दो फिक्स काम पता है कौन से कौन से, फ्रिज में पानी भरकर रखना है बोतल के अंदर, पहला। दूसरा बेटा कूलर में पानी भर दो, दूसरा काम। बात समझ में? तो भैया गर्मियों की छुट्टी में हम कंपेरेटिवली रिलैक्स होते हैं, हमारे पास बहुत ज्यादा करने के लिए काम नहीं होते हैं, और इसी टाइम पर हम अपना जो ब्रेन है ना उसको क्या करने वाले हैं, बहुत ध्यान से देखिएगा भाई, शार्प करने वाले हैं। क्या करने वाले हैं? तो हमारा जो ब्रेन है उसी को हम क्या करने वाले हैं, इतना शार्प करने वाले हैं कि जब हमारी परीक्षाएं होंगी कुछ समय बाद, कुछ महीनों बाद, अगले साल 2024 में बोर्ड्स की भी, नॉन बोर्ड्स की भी, तब वहां पर जाकर हम क्या करेंगे, शानदार वाले रिजल्ट से हंगामा। सवाल पैदा होता है कि सर उसके लिए समर वैकेशंस को यूटिलाइज कैसे करें। बहुत ध्यान से देखिएगा बेटा, उसका जो सबसे पहला वाला पॉइंट है ना बच्चों, वो ये है, बहुत ध्यान से देखना। सबसे पहला वाला जो पॉइंट है, पता है वो क्या है, कि आप अपने ना बेसिक कॉन्सेप्ट्स को बहुत अच्छे तरीके से क्लियर कीजिए। यदि हम बात करते हैं साइंस की, यदि हम बात करते हैं साइंस की, ठीक है, तो आपने देखा होगा कि आपके बड़े भैया दीदी या फिर आपके जूनियर्स या फिर आप खुद, जब आप कक्षा ग्यारहवीं में साइंस में आते हो, आर्ट्स की भी बात कर सकते हैं, कॉमर्स की भी बात कर सकते हैं, सब जगह पर यह चीज कैसी होती है भाई, एप्लीकेबल होती है। जैसे ही आप साइंस में आते हो भैया, डे वन से आप जो है पहला चैप्टर स्टार्ट कर देते हो और पढ़ाई आपकी चालू हो जाती है। और साल भर फिर अपन ये स्ट्रगल करते हैं कि अरे ये कॉन्सेप्ट नहीं आया, वो कॉन्सेप्ट नहीं आया, पढ़ तो रहते फिजिक्स, मैथ्स किधर से आ गई। अच्छा, बायो वालों का अपना प्रो लेवल का दर्द है, बायोलॉजी वाले जो बच्चे हैं हमारे कक्षा ग्यारहवीं के, उनका प्रो लेवल का दर्द है, बारहवीं के भी। सर हम में से बहुत सारे लोग ऐसे थे जिनको ना बायो में इंटरेस्ट नहीं था सर, बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं, बायो में कोई इंटरेस्ट नहीं था सर, या तो घर वालों ने दिला दिया, या तो हमको साइंस भी लेना था और मैथ्स भी नहीं पढ़नी थी तो हमने बायोलॉजी ले ली। बात समझ में आई? तो इनका बड़ा प्रो लेवल का दर्द होता है कि हमने मैथ्स से बचने के लिए और साइंस में बने रहने के लिए बायो ले ली। अब जैसे हमने बायो ली, उसके बाद एंट्री होती है फिजिक्स की, उसके बाद एंट्री होती है उसके अंदर बहुत सारे मैथ्स की, और फिर कुछ कनेक्ट ही नहीं हो पाता। ऐसी केमिस्ट्री में भी फिजिकल केमिस्ट्री, न्यूमेरिकल्स देख लो आप, इतना कैलकुलेशन है, इतने ज्यादा मैथ्स हैं, मतलब अलग-अलग टाइप के कॉन्सेप्ट्स आते हैं। बात समझ में आ रही है? तो मैं क्या कह रहा हूं, साल भर ये दिक्कत आपको जाने वाली है बेटा। अपने सीनियर से आप पूछिए, साल भर बहुत सारे बच्चे होते हैं, मैथ्स वाले भी, बायो वाले भी, अलग-अलग इतने सारे कॉन्सेप्ट्स होते हैं साइंस में, वो आपस में जब मिक्स हो जाते हैं ना तो कछु समझ में नहीं आता, और बिजी रूटीन के कारण हम अच्छे से कनेक्ट भी नहीं कर पाते। गर्मियों का समय है, कुछ चीजें हैं उस पर फोकस करो, राइट, बहुत ध्यान से देखना, सिलेबस स्टार्ट मत करो। मैं क्या कह रहा हूं बाबू, बड़े ध्यान से देखोगे, तुरंत सिलेबस स्टार्ट मत करो। बस जैसे ही आपने सिलेबस स्टार्ट किया, बिना बेसिक कॉन्सेप्ट्स को पढ़कर साल भर आप स्ट्रगल करेंगे, क्योंकि साल भर आपको एडिशनल टाइम नहीं मिलने वाला है चीजों को बैलेंस करने के लिए। तो सबसे पहले आपके जो कॉन्सेप्ट्स हैं, बात समझ में आ रही है, और ये कॉन्सेप्ट्स की बौछारें कहां से होंगी, तो भाई एमबी से। एमबी क्या है, तो magnet brains Hindi medium वालों के लिए magnet brains Hindi medium, English medium वालों के लिए ओनली magnet brains, राइट। तो कॉन्सेप्ट्स को क्या करो भैया, कॉन्सेप्ट्स को स्ट्रॉन्ग करो। क्या बात समझ में आ रही है? कॉन्सेप्ट्स जो है उसको आप क्या करें बेटा, स्ट्रॉन्ग करें। ये आज नहीं तो आपको कल करना ही पड़ेगा। अच्छे रिजल्ट के लिए आपको कॉन्सेप्ट्स को स्ट्रॉन्ग करें। एक एग्जांपल लेते हैं अपन केमिस्ट्री की हेल्प से, बात समझ में आ रही है। एक एग्जांपल हम लेते हैं केमिस्ट्री की हेल्प से। मैं कह रहा हूं भाई आपको साल भर केमिस्ट्री पढ़नी है ना, आपको पता है कि कौन सा एलिमेंट कितने बॉन्ड बनाता है, कौन सा एलिमेंट जो है उसकी संयोजकता कितनी है, कौन सा एलिमेंट जो है वो कितने संयोजी आबंध बनाता है। और ऐसे सवाल आपको यदि बार बार आते हैं तो भैया गर्मियों की छुट्टी में एक पीरियोडिक टेबल लेकर बैठ जाओ, थोड़ा निहार लो, थोड़ा बतिया लो पीरियोडिक टेबल से, सारे जो उसके अंदर के कॉन्सेप्ट्स हैं, राइट, उसको एक एक करके अपने दिमाग के अंदर फिट कर लो, ताकि साल भर जब वो चीज होगी तब आपको वहां पर क्या मिलेगा भाई, फायदा मिलेगा। तो सबसे अच्छा जो तरीका है बेटा गर्मियों में, आप प्लीज अपना सिलेबस पहले स्टार्ट ना करें, स्पेशली जो हायर क्लासेस वाले स्टूडेंट्स हैं, पहले आप करें अपने बेसिक कॉन्सेप्ट्स को क्लियर। मैं कॉन्सेप्ट्स भी नहीं लिख रहा, मैं कह रहा हूं भाई बेसिक कॉन्सेप्ट्स। मैं क्या कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं बेसिक कॉन्सेप्ट्स। बेसिक कॉन्सेप्ट्स मतलब क्या कि यदि हम साइंस की बात करें तो उसमें बहुत सारे मैथमेटिकल फॉर्मूले होते हैं, बहुत सारे अलग-अलग प्रकार के कॉन्सेप्ट्स होते हैं, उन सबको आप क्या करें, स्ट्रॉन्ग करें। पहली बात, पहली बात। दूसरी बात ना, थोड़ा सा अपना एनालिसिस करें। बात समझ में आ रही है? क्योंकि हर बार जब आप एग्जाम देते हो उस समय पर आपको यह लगता है कि भाई मैंने साल भर इतना तो पढ़ा था, दो कैटेगरी के बच्चे, सर मैंने साल भर इतना तो पढ़ा था, बात समझ में आ रही है, पर मेरे को तो अभी कुछ लिखते ही नहीं बन रहा है। बहुत सारे जो बच्चे हैं उनका यह कहना है कि सर मैंने साल भर इतना पढ़ा था, बात समझ में आ रही है, अभी एग्जाम में क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं, बात समझ में, जिनका कहना है कि काश हम साल भर पढ़ लेते, हमारा बढ़िया वाला रिजल्ट आ जाता। तो बच्चों बहुत ध्यान से देखिएगा, बेसिक कॉन्सेप्ट्स को स्ट्रॉन्ग करें, ठीक है। इसके लिए बहुत सारे ब्रिज कोर्सेज जो हैं वो आपको अवेलेबल होते हैं, किताबों में भी होते हैं, इस प्लेटफॉर्म पर भी हैं, जैसे आप कहते हो magnet brains hindi medium. तो आप भैया सिलेबस स्टार्ट करने से पहले प्लीज अपना जो बेसिक कॉन्सेप्ट है इसको आप क्या करें, क्लियर करें। ये थी पहली कहानी जो आपको इस समर वेकेशन में करनी ही करनी है। दूसरी बात ये कि जब देखो <clears throat> सोचकर देखो, इसके बारे में कोई जनरली बहुत बात नहीं करता है, पर अपन साल भर पढ़ाई क्यों करते हैं, एक अच्छा सवाल है। हम साल भर पढ़ाई काहे करते हैं बाबू, जल्दी बताओ। तो आप बोलोगे सर क्योंकि उसके बाद एक एग्जाम होती है, बिल्कुल सही बात है। तो मैं कह रहा हूं भैया अपन जितनी भी परीक्षाएं करते हैं इससे हमारा मेंटल, ठीक है, या फिर हमारी जो पर्सनैलिटी है उसमें डेवलपमेंट होता है, बिल्कुल सही बात है। पर बेसिकली ये जितनी चीजें हम कर रहे हैं वो उन तीन या ढाई घंटे के एग्जाम के लिए कर रहे हैं जो कि बेसिकली इस साल के लास्ट में होने वाली है, जिसको आप लोग फाइनल एग्जाम्स कहते हो। अब जब आप ये तैयारी कर रहे हो, ठीक है, तो जब आप एग्जाम दे रहे होते हो तो कई बार आपके साथ ये होता है कि सवाल ही समझ में नहीं आता। थोड़ा सा आप जो है राइटिंग प्रैक्टिस करें, थोड़ा सा आप क्या करें, बहुत ध्यान से देखिएगा, ठीक है, आप जो है लिखने की, लिखने की, क्योंकि बीच में नहीं कर पाओगे। मैंने क्या कहा, पूरे साल भर आप बिजी रहने वाले हो, जितनी बड़ी कक्षा होगी उतना बड़ा सिलेबस होगा, उतने आप उलझे हुए होगे, साल भर आप बिजी रहोगे, परेशान हो जाओगे, ये काम नहीं कर पाओगे। प्लीज आप इसको स्टार्टिंग से करें लिखने की, क्योंकि आपने देखा होगा अभी के जो बच्चे हैं जनरली उनके साथ क्या होता है कि सर फोन में तो है, सर बुक में तो लिखा है, सर कॉपी में तो लिखा है, हम एक काम करते हैं इसको ओरली या पोएट्री पढ़कर देख लेते हैं, कौन लिखता है सर। बच्चे जब आप नहीं लिख पाते हो अच्छे तरीके से तो एग्जाम में सब कुछ आते हुए भी आपका जो पेपर है वो 100% अटेम्प्ट नहीं हो पाता है, और ये बड़ा दर्द देता है कि पूरा आता था बट समय कम पड़ गया। बेटा समय कभी कम नहीं पड़ता है, पेपर को ऐसे ही सेट किया जाता है कि वो आपके पौने तीन घंटे में हो जाए।
और उसके लिए आप लोगों को तीन घंटे का समय मिलता है। तो आप प्लीज लिखने की जरूर प्रैक्टिस करें। अब मैं ये नहीं कहूंगा कि आप शुद्ध लेख लिखिए जैसा बचपन में अपन लिखते थे, मैं कोई होमवर्क नहीं दे रहा आपको, पर प्लीज आप जो भी आंसर सोचते हैं ना उसको लिखने की प्रैक्टिस कीजिए। यदि आप ऐसा नहीं करेंगे तो एग्जाम टाइम पर हो सकता है कि आपका पेपर पूरा अटेम्प्ट ना हो, तो फिर पढ़ने का पूरा फायदा क्या रहा? नहीं रहा ना। सब कुछ आता है, पेपर प्रॉपर अटेम्प्ट नहीं हो पाया, बहुत दर्द वाली बात। चलिए भाई, तो लिखने की और, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं राइट, जो कि सवाल को पढ़ने के बाद ना पहली स्टेप क्या होती है उसको वो कर ही नहीं पाते। बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जिनको ये लगता है कि यार ये सवाल मैंने पढ़ लिया, मेरे समझ में भी आ गया, अब पहली स्टेप क्या करूं इसको मैं, बात समझ में आ रही है। तो सवाल समझने की प्रैक्टिस आप प्लीज जरूर करें। अब आप बोलोगे सर क्वेश्चन लिखा था हमने पढ़ लिया, हमको पता है करना क्या है, ये पूछा गया है, पर अगली कहानी उसके बाद स्टार्ट होती है कि जो पूछा गया है हम उसके लिए पहला शब्द भी स्टार्ट नहीं कर पाते हैं। तो लिखने के साथ साथ जो आपका सवाल है राइट, सवाल समझने की प्रैक्टिस जरूर करें बेटा, समझने की प्रैक्टिस जरूर करें। क्या करें तो भाई प्रैक्टिस जरूर करेंगे। प्रैक्टिस एक ऐसी चीज है ना, बात समझ में आ रही है, प्रैक्टिस एक ऐसी चीज है ना जो आपको किसी भी लेवल पर पहुंचा सकती है। और एक चीज प्लीज अब मत सोचिए, ठीक है, कि सर वो मेरा दोस्त है, वो बड़ा इंटेलिजेंट है, उसके अच्छे मार्क्स आते हैं, मेरे नहीं आते। वो तो सर बचपन से ही इंटेलिजेंट है, उसको कैसे क्वेश्चन नहीं बनेगा, मेरे को नहीं बनता सर, मैं थोड़ा मस्ती ज्यादा कर लेता हूं। ऐसा कुछ नहीं है। आप मस्ती कीजिए, किसी ने नहीं रोका है, भरपूर मस्ती कीजिए, उसी से ब्रेन में डेवलपमेंट होगा, पर साथ साथ में आप कीजिए भैया प्रैक्टिस। तो लिखने की और समाज सवाल को समझने की आपको क्या करें भैया, प्रैक्टिस करें, ये बहुत जरूरी है। क्योंकि जितनी चीजों के बारे में अभी हम बात कर रहे हैं, इन सबका जो निचोड़ है वो बेसिकली क्या होता है, वो तीन घंटे की एग्जाम जो कि आप देने वाले हो कब, 2024 में। बात समझ में आ रही है? तो ये कुछ ऐसी चीजें होती हैं, ये आपको ही करना पड़ेगा, ये जो जर्नी है बेटा वो आपको ही जीनी पड़ेगी। बात समझ में आ रही है? क्योंकि ये लक्ष, ये सारी हरकतें किसकी होती है, ध्यान से देखिएगा, ये सारे सिम्टम्स या लक्षण किसके होते हैं भाई, टॉपर के होते हैं। टॉपर सिर्फ साल भर पढ़ता वढ़ता थोड़ी है, मतलब वो पढ़ता तो है, आप भी पढ़ते हो, पर ना वो बहुत सारी चीजों में परफेक्शन गेन करता है। जैसे ना उसकी लिखने की और सवाल समझने की प्रैक्टिस ना बहुत तगड़ी होती है। और इसके लिए कोई कोर्स नहीं होता है, आपका जो भी सिलेबस है आप उसके बस नंबर ऑफ क्वेश्चंस बढ़ा दो, किसी चीज को रटो मत, बढ़िया तरीके से समझो, राइट। और यदि उसमें आप और एक प्रो पार्ट या लेवल जो है ऐड करना चाहते हो तो भाई उसके लिए आप सीधे Magnet Brains for English medium and Magnet Brains Hindi medium for Hindi medium students के लिए ज्वाइन कर सकते हो। तीसरी बात जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, तीसरी बात तीसरी बात तीसरी बात जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, राइट, अपनी थिंकिंग एबिलिटी को थोड़ा सा बढ़ाएं। समर वेकेशन चल रहे हैं, थोड़ा समय है, अपनी थिंकिंग एबिलिटी को थोड़ा सा बढ़ाएं। स्पेशली वो स्टूडेंट्स जो कि चीजों को याद करने में ज्यादा बिलीव करते हैं, समझने में कम बिलीव करते हैं। क्योंकि बच्चों आप लोगों के साथ पता है होता क्या है, जो याद करने में बिलीव करते हैं, जिनको हम बेसिकली बोलते हैं कि ये रटता है, वो रटता नहीं है बेसिकली, वो चीजों को याद करता है। उसका एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि सर एक क्वेश्चन है, उसके नीचे उसके पॉइंट्स है, मैं उसको याद कर लूंगा। छोटी क्लास में चल गया। बड़ी क्लासेस में क्या होता है, न्यूमेरिकल्स होते हैं। बड़ी क्लासेस में अचानक से कोई भी कॉन्सेप्ट किधर से भी आ जाता है। तो आप जो है अपनी थिंकिंग एबिलिटी जो है, बात समझ में आ रही है, यानी कि सोचने और समझने की जो क्षमता है ना, उस पर कार्य करें। मतलब उसको आप क्या करें भाई, बढ़ाएं। जो भी सोचने समझने की राइट क्षमता है उसको बढ़ाएं। अभी अचानक इसका कोई कोर्स नहीं होता है, इसका कोई भी कोर्स नहीं होता है, बस आपको कुछ छोटी छोटी चीजों पर क्या करना पड़ेगा भाई, इन्वॉल्व होना पड़ेगा। जैसे कि पजल्स वगैरह देख लिया करो, जैसे कि किसी क्वेश्चन के बारे में एक्चुअली सोचो। अब यदि आप साइंस वाले स्टूडेंट हो तो भाई थोड़ा साइंटिफिक तरीके से सोचना पड़ेगा ना, उतना मत सोचना कि एप्पल नीचे क्यों गिरा, वो अपने समझ में अब आ चुका है, बात समझ में। तो अपनी जो सोचने समझने की क्षमता है इस पर आप क्या करें, बढ़िया से इस पे बढ़ाएं, ठीक है, मस्ती वस्ती करें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है बिल्कुल। एक और चीज भैया, स्ट्रेस वगैरह लेना, टेंशन लेना बंद करो, क्योंकि टेंशन लेने वाला बच्चा जो है दिन में आठ घंटे में से छह घंटे टेंशन लेता है, बाकी के दो घंटे में वो ये टेंशन लेता है कि मैंने टेंशन लेने में पूरा समय बर्बाद कर दिया, बात समझ में आ रही है, और इससे कुछ हो नहीं पाता है। तो बच्चे स्ट्रेस बिल्कुल नहीं लेना है, टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है, मस्ती कीजिए, खूब कीजिए, समर वेकेशन का भरपूर फायदा उठाइए, पर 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 बहुत ध्यान से देखिएगा, कुछ बेसिक चीजें हैं जिस पर आपको काम करना पड़ेगा। जैसे मैंने केमिस्ट्री का एक एग्जांपल दिया कि भैया आपको पता है कि पीरियोडिक टेबल जो है हर पांचवें टॉपिक में टपक ही जाता है बिल्कुल। जैसे होता है ना, सब्जी में आलू एकदम कांस्टेंट होता है, सब्जी में आलू एकदम कांस्टेंट होता है, बात समझ में आ रही है, मतलब हर सब्जी में आपको मिल जाएगा वो। लौकी और टिंडे में मिलता है क्या बताना मेरे को कमेंट बॉक्स में, right. On the same way ये जो पीरियोडिक टेबल है, ये जो संयोजकता है कि कौन सा भैया एलिमेंट कितने आबंध बनाता है, ये हर चौथे पांचवें कॉन्सेप्ट में आ ही जाता है। फिर बात समझ में आ रही है किसकी क्या अवस्था होती है, सॉलिड है कि लिक्विड है कि गैस, ये सब कुछ कभी भी आ सकता है। तो आपको पता है कि जब केमिस्ट्री में पीरियोडिक टेबल हर पांचवें छठवें टॉपिक में आएगा तो पहले आप पीरियोडिक टेबल को स्ट्रॉन्ग कर लो। और पीरियोडिक टेबल को 10 सेकंड में नहीं, 10 मिनट में या 20 मिनट में कैसे सीखते हैं, इसकी एक प्रॉपर मैंने एक कॉन्सेप्ट वीडियो बनाई हुई है, उसको भी आप देख सकते हैं कहां पर। फॉर एग्जाम्पल आप यदि देखना चाहें तो magnet brains hindi medium का। तो ये तीन ऐसी चीजें हैं जिसको आप उपयोग कर सकते हो कहां पर भाई, गर्मियों की छुट्टियों पर। और ये वो ये देखो एक वही एग्जाम्पल देते हैं ना, हालांकि एग्जाम्पल थोड़ा नेगेटिव है, पेड़ों को काटना नहीं चाहिए, पर यदि किसी को पेड़ काटना होता है तो भैया पहले पेड़ काटने के कई देर पहले तक वो जो सौ होती है ना आरी, कुल्हाड़ी, कुल्हाड़ी, एक्स, बात समझ में आ रही है, आरी से भी काट सकते हैं, हाँ बड़ी वाली आरी से भी काट सकते हैं। तो वो जो कुल्हाड़ी होती है ना, राइट, उसको पहले ना तेज करता है आपका जो भी पेड़ काटने वाला बंदा है। तो ये बस वो अपने दिमाग को आपको शार्प करने वाला टाइम है। मस्ती कीजिए, किसी ने नहीं रोका है, जो करना है वो कीजिए, पर कुछ ऐसी चीजें हैं वो उन पर जरूर फोकस कीजिए जिससे आपका जो ब्रेन है उसमें क्या आएगा भाई, तेजी आएगी, तेज आएगा, उसमें एक शार्पनेस आएगी। और उसके कारण जब आप अगले साल परीक्षा में जब आप क्वेश्चन पेपर के सामने होगे, राइट, तो आपको सवाल भी समझ में आएगा, बेसिक कॉन्सेप्ट से आपको हेल्प भी मिलेगी, और ये होगा कि भैया आपकी राइटिंग स्किल भी अच्छी हो जाएगी और आपकी स्पीड भी गेन हो जाएगी, और इससे यह होगा कि आप पूरा परफॉर्म कर सकते हो। मैं फिर से बता दूं, जब आपके स्कूल से स्टार्ट होंगे बहुत बिजी शेड्यूल होगा बेटा, उसमें आपकी कोई गलती नहीं है। बेसिकली आप बहुत सारे प्रकार के, बात समझ में आ रही है, जो सिस्टम है उसका पार्ट बन जाते हैं, इसलिए आपके पास समय नहीं मिल पाता कुछ एडिशनल चीजों को करने के लिए। तो अभी गर्मियों का समय है, भरपूर तरीके से आपको इसको क्या करना है भाई, उपयोग करना है। और यदि फिर भी कोई परेशानी आती है, not to worry, Magnet Brains Hindi medium हमेशा आप लोगों के साथ है। आपको बने रहना है किसके साथ में भैया, magnet brains Hindi medium के साथ में। और यदि कोई दिक्कत आती है तो आपको जो है कमेंट बॉक्स में अपनी कोई भी परेशानी को लिख देना है। तो गर्मियों का समय है, प्लीज आप ब्रिज कोर्स जरूर करें, बेसिक कॉन्सेप्ट्स को स्ट्रॉन्ग जरूर करें, ताकि साल भर जब आप सवाल लगाएंगे, अलग-अलग चीजों को पढ़ेंगे, वहां पर आपको मिलेगी बहुत ज्यादा हेल्प। हम मिल रहे हैं एक अगले ही ऐसे मजेदार, शानदार और इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। बने रहिए magnet brains Hindi medium के साथ। Thank you so much. जय हिंद।